railway ALP का फॉर्म Fillup का लास्ट डेट जो वो समाप्त हो चुका है, आपको पता ही होगा। टोटल फॉर्म जो है कितना पड़ चुका है, आज की वीडियो में आपको सारी जानकारी मिलने वाली है। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और पांच जो ऐसे जोन आपको बताने वाले हैं जहां से अगर आपने फॉर्म को Fillup किया है तो आप बहुत ही अच्छा किया, यानी कि सेफ जोन में आप माने जाओगे। आज की डेट, आज की वीडियो में पूरा जानकारी आपको बताने वाले हैं। जैसा कि आपको पता है रेलवे की एलपी में वैकेंसी आई थी, कितना पोस्ट आया था आपको पता है, पांच हजार छह सौ छियानवे पोस्ट जो है रेलवे ALP के लिए निकला था। टोटल फॉर्म की बात कर लेते हैं, 19 तारीख लास्ट डेट था, 19 तारीख तक कितना फॉर्म अप्लाई हो चुका है, 19 लाख फॉर्म अप्लाई हो चुका है। कितना, बहुत ज्यादा फॉर्म अप्लाई हो चुका है। लेकिन उसके बावजूद भी अगर आप लोग सोच रहे हो उन पांच सेफ जोन जहां से आप लोगों ने फॉर्म को अप्लाई किया है, आज की वीडियो में पूरी जानकारी मिल रही है, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करिएगा। सबसे पहले मैं आपको दिखा देना चाहता हूं कितने फॉर्म अप्लाई हुए हैं, किस किस जोन में कितना फॉर्म अप्लाई हुआ है, टोटल जानकारी प्रूफ के साथ दिखाने वाला हूं। जैसा कि मैं बता दूं आपको, रेलवे का एक एक जानकारी मैंने आपको स्क्रीनशॉट के बाकायदा आपको दिखाया था कैफे में जाकर कि कितना फॉर्म किस जोन से अप्लाई हो चुका है, सारा डिटेल लिखा है 19 तारीख की डेट तक। अब रही बात की किस जोन में फायदा मिलने वाला है, आखिर आपने कितना फॉर्म अप्लाई किया है, तो मैं प्रूफ बता देता हूं, इसलिए कह रहा हूं वो पांच जोन आपको बताने वाला हूं जहां से अगर आपने फॉर्म को फिल किया तो बहुत ही अच्छा किया है, आप सेफ जोन में हो। वैकेंसी तो कम है, देखिए मैं आपको बता देना चाहता हूं, जैसे कि यहां देख लो भोपाल जोन, ठीक है, अगर आपने भोपाल जोन से फॉर्म को फिल किया है तो बहुत बढ़िया किया। यहाँ दो दोस्तों देख सकते हो कितना Competition रहने वाला है। अगर आपने भोपाल से जोन से फॉर्म को फिल किया है, पर सीट Competition कितना रहने वाला है, आप सोच रहे हो बिला-, बिलासपुर वाला जो है, जो Competition बहुत रहने वाला है, ठीक है, Competition तो रहने वाला है, लेकिन अगर आप पर सीट के हिसाब से देखोगे तो कितना Competition रहने वाला है। तो यहाँ पर बिलासपुर जोन के लिए मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ कि बिलासपुर में कितना Competition है। देखिए जो टोटल वैकेंसी है बिलासपुर के लिए 1316 पोस्ट है। सीबीटी रिजल्ट फॉर सीबीटी 2 यानी सीबीटी 2 के लिए कितना कैंडिडेट क्वालिफाई किया जाएगा, 19,740 इतना कैंडिडेट सीबीटी 2 के लिए क्वालिफाई किया जाएगा। टोटल फॉर्म की बात कर लेते हैं, चार लाख तीस उनसठ फॉर्म जो है अप्लाई हो चुके हैं, ठीक, अभी तक की 19 तारीख की डेट तक बिलासपुर के लिए। पर सीट Competition कितना रहने वाला है, अगर आप एक सीट पे 20 कैंडिडेट Competition करने वाला है, यानी कि एक सीट पर 20 कैंडिडेट फाइट करेगा एक वैकेंसी के लिए, ठीक है, एक सीट पर 20 कैंडिडेट किसमें, बिलासपुर के लिए। ऐसे ही सारे जोन मैंने लिख दिया है, कोलकाता के कितने रह-, रहने वाला है। अगर 5 जोन की देखा जाए तो वहां पर एक सीट पर सबसे जा-, जो है कम Competition, Competition रहा है। कौन कौन से जोन है, ये 5 जोन मैंने लिखा है। देखिए सबसे पहले भोपाल जोन आता है, जहां पर एक सीट पर आपका 15 कैंडिडेट फाइट करेगा। कितना, भोपाल जोन। मैं ऐसा ही नहीं कह रहा हूं, यहाँ पर टोटल लिखा हुआ है भोपाल जोन का, जो देख सकते हो। टोटल सीट की बात कर लेते हैं, 284 सीट है, ठीक है।
सीबीटी सेकंड के लिए आपका बयालीस सौ साठ कैंडिडेट जो है क्वालिफाई किया जाएगा सीबीटी टू के लिए। टोटल फॉर्म जो कितना पड़ा है देख सकते हो यहाँ पर चौसठ हजार तीन सौ सतहत्तर जो है फॉर्म को फिल किया गया भोपाल जोन से। एक सीट के लिए पंद्रह कैंडिडेट जो है वो फाइट करेगा, एक सीट पर पंद्रह कैंडिडेट रहेगा। और जोनों की तुलना में यहाँ पर सबसे कम जो है Competition रहने वाला है। बात कर लेते हैं और जोन, तिरुवनंतपुरम। अगर आपने तिरुवनंतपुरम से फॉर्म को फिल किया है तो भी आपका Competition कम रहने वाला है पर सीट के हिसाब से। पर सीट के हिसाब से देखा जाए तिरुवनंतपुरम में, पर सीट के हिसाब से देखा जाए तिरुवनंतपुरम में जो वैकेंसी की बात कर लेते हैं कितना वैकेंसी दिया है, यहाँ दोस्तों देख सकते हो वैकेंसी जो है तिरुवनंतपुरम में सत्तर वैकेंसी दिया है। टोटल जो कैंडिडेट है सीबीटी टू के लिए एक हजार पचास कैंडिडेट पास किया जाएगा। ठीक, फॉर्म कितना पड़ा है सत्रह हजार तीन सौ छाछठ। पर सीट की बात कर लेते हैं, पर सीट में जो कैंडिडेट फाइट करेगा सोलह कैंडिडेट, यानी एक सीट पे सोलह कैंडिडेट जो है फाइट करेगा तिरुवनंतपुरम में। उसी प्रकार से मैं आपको बता देना चाहता हूं मालदा जोन, मालदा जोन में भी आपका Competition कम रहने वाला है। तीसरे नंबर पे सत्रह, यानी कि एक सीट पे सत्रह कैंडिडेट फाइट करेगा। यहाँ दोस्तों देख सकते हो मालदा जोन में कितना वैकेंसी था, मालदा जोन में आपका वैकेंसी कितना था, ये रहा आपका मालदा जोन। टोटल जो है आपका वैकेंसी दो सौ सत्रह था। टोटल जो सीबीटी टू के लिए कैंडिडेट तीन हजार दो सौ पचपन कैंडिडेट जो है पास किया जाएगा सीबीटी टू के लिए। उसके बाद जो टोटल फॉर्म जो यहाँ पर है, जो टोटल फॉर्म है पचपन हजार आठ सौ सैतालीस जो है फॉर्म फिल किए गए हैं मालदा जोन से। जो इसमें Competition पर सीट जो है सत्रह कैंडिडेट एट सीट के लिए फाइट करेगा। देखिए ऐसे ही मैंने जो है पांच जोन ऐसे निकाले हैं जहां पर एक सीट पर जो कैंडिडेट की संख्या कम, यानी एक सीट पर आप लोगों का यहाँ पर ऐसे ही कोलकाता जोन हो गया, कोलकाता जोन में उन्नीस जो है एक सीट पर उन्नीस कैंडिडेट फाइट करेगा। इसी प्रकार से आपका सिलीगुड़ी हो गया, यहाँ पर एक सीट पर इक्कीस कैंडिडेट फाइट करेगा। तो पांच ऐसे जोन है, अगर ये मैंने लिख दिया, इन पांच जोन से अगर आपने फॉर्म को अप्लाई किया है तो आपके लिए बेनिफिट होने वाला है। बात कर लेते हैं अब वो पांच ऐसे जोन जो डेंजरस जोन में आते हैं। यहाँ पर सीट जो सीट के हिसाब से आपका Competition भी बहुत रहने वाला है। कौन कौन से ऐसे जोन है वो भी मैंने लिस्ट बना दिया है। यहाँ देख सकते हो गोरखपुर जोन, गोरखपुर जोन जो है 46 कैंडिडेट जो है एक सीट पर फाइट करेगा। इसका भी आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। गोरखपुर आरआरबी गोरखपुर, यहाँ देख सकते हो दोस्तों 43 जो है पोस्ट है। कितना कैंडिडेट पास किया जाएगा सीबीटी टू के लिए जो आपका कैंडिडेट पास किया जाएगा 645 कैंडिडेट गोरखपुर जोन के लिए। ठीक है, थोड़ा सा कंफ्यूजन है, दो मिनट का वेट करिए।
हाँ, फॉर्म की संख्या देख लेते हैं। टोटल फॉर्म कितना Fillup हुआ है गोरखपुर जोन के लिए, 29,755। तो यहाँ भी जो आपका Competition रहने वाला है वो काफी ज्यादा रहने वाला है। गोरखपुर जोन कितना, 46, एक सीट के लिए 46 कैंडिडेट जो है फाइट करेगा। यहाँ देख सकते हो आप, अगर इन जोन में फॉर्म को फिल किया है, देखिए पढ़ने वाला बच्चा है वो किसी भी जोन से फॉर्म फिल कर दे उसको कोई भी नहीं दिक्कत होगी, ठीक है। ये उन कैंडिडेट के लिए जो Competition इतना ज्यादा हो गया है, मीडियम लेवल के हैं, तो उनके लिए मैं बता रहा हूं। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि अगर आपने इस जोन से फॉर्म को फिल कर दिया है तो आपका सिलेक्शन नहीं होगा, ऐसा नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप अगर आपकी मेहनत पर डिपेंड करता है, अगर आपने मेहनत की है तो एक सीट आप किसी भी जोन से ले, अगर एक वैकेंसी भी है ना तो वो आप लेके जाओगे, ठीक है। उसी प्रकार से मैं आपको पटना जोन में दिखा देता हूँ। पटना जोन में 44 कैंडिडेट एक सीट पर है। चंडीगढ़ जो है, चंडीगढ़ में 49 कैंडिडेट एक सीट पर है। जम्मू श्रीनगर की बात कर लेते हैं, 43, 34 कैंडिडेट एक सीट पर फाइट करेगा, ठीक। चेन्नई जोन में है 31 कैंडिडेट एक सीट पर फाइट करेगा। तो ये जो पांच जोन है आपके डेंजर जोन में कह सकते हो, ठीक कह सकते हो, उन कैंडिडेट के लिए नहीं कह रहा हूं, जो एक सीट भी होगी वो भी फाइट कर लेंगे। तो अगर इन पांच जोन में भोपाल, तिरुवनंतपुरम, मालदा, कोलकाता, सिलीगुड़ी, इन पांच जोन से आपने फॉर्म को फिल किया तो आप ये कह सकते हो कि हाँ मैं फाइट कर सकता हूं, अगर आप एक मीडियम कैंडिडेट हैं, ठीक है। तो ये अगर स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, मैंने अपने हिसाब से आपको बता दिया है। बाकी अगर चैनल पे जो कैंडिडेट नए हैं इसी तरह के वीडियो अगर चाहते हैं और रेलवे की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक कीप स्टूडेंट कीप वॉचिंग sarkari examkhabri। जय हिंद, जय भारत। स्वस्थ रहे, मस्त रहे।